Hello friends, welcome to the video आज हम इस वीडियो पे Hello LKs और Hello Arane की NCRTK XI 10.21 करने वाले Question आपके पास है Primary Alkylite C4H9BR जो आपका A है reacted with alcoholic KOH to give a compound B ठीक है? वो कहर आपके पास Primary Alkylite है Primary Alkylite कहने का मतलब 1 degree Alkylite आपके पास है C4H9BR है ठीक है? तो आपके दो यहाँपर compound बन सकते हैं एक के बन सकते हैं आपका CS3, CH2, CH2, CH2 और BR जो आपका Normal Butyl Bromide है ठीक है? एंड दूसरे के बन सकते हैं CS3, CH, CH3, CH2 और BR ठीक है? दूसरे compound आपका यह बन सकते है जो आपका Isobutyl Bromide है ठीक है? ठीक है? तो आपके प्राइमरी अलकाहिलाइड है वो आपके दो ही बन सकते हैं C4H9BR से ठीक है? एक Normal Butyl Bromide और Second आपका Isobutyl Bromide ठीक है? ठीक है? तो क्या कहा रखा आपका? कि जो आपका प्राइमरी अलकाहिलाइड है that is reacted with alcoholic KOH to give a compound B अब alcoholic KOH से react कर रखा है तो आपका dehydroalogenation होगा जो आपका elimination होता है ठीक है तो आपको यहाँ परमिलेगा जो B वाला compound होगा यह आपका alKEEN होगा ठीक है? जो B compound होगा यह आपका alKEEN होगा अब जो compound आपका B है जो आपका alKEEN है ठीक है? alkyne is reacted with HBR to give C अब इस alkyne का आपका reaction हुआ है HBR से तो आपको मिला है यहाँ पर C product which is an isomer of A ठीक है जो आपका A का isomer है जो आपका alkyne आया है B वो आपका react कर रहा है HBR से तो आपको मिलनेगा यहाँ पर alkylite और जो आपके पास हैं alkylite है C वाला यह आपका एक isomer है A का C4H9BR का यह आपका एक isomer है जो आपको यहाँ पर मिला है ठीक है अब जो आपका A है जो A product है C4H9BR इसकी जब reaction हुआ है sodium metal के साथ when A is reacted with sodium metal it gives a compound D जब A का C4H9BR का आपका reaction हुआ है sodium metal के साथ तो आपको compound D मिला है sodium metal के साथ reaction होगा तो आपको यहाँ पर words reaction होगा ठीक है तो words reaction पर आपको compound D मिला है वो कौन सा है C8H18 ठीक है C8H18 ने आपको मिल रखा which is different from the compound formed when normal butyl bromide is reacted with sodium तो यह आपकी एक important line है बोला है कि जब आपका A जो आपका C4H9BR है इसका reaction जब आपके sodium metal के साथ हुई है मतलब इसका जब आपका words reaction हुआ है तो आपको compound D मिला है ठीक है जिसका आपको molecular formula C8H18 है अब जो आपके पास यह है which is different from the compound formed when normal butyl bromide is reacted with sodium तो जो आपके पास normal butyl bromide है C3, C2, C2BR तो इसकी reaction जब आपकी two molar sodium के साथ हुई है मतलब what's reaction होगा आपका ठीक है तो आपको मिल रखा है यहाँ पर क्या मिलेगा C3, CH2, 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 CH2 और CH3 तो यह चीज़ आपको यहाँ पर मिलेगी यह क्या है आपका C8H18 तो क्या लिखा है आपका which is different from the compound formed when normal butyl bromide is reacted with sodium मतलब यह तो आपका यहाँ पर नहीं होगा मतलब यह आपका जो normal butyl bromide है यह आपका primary alkoh ह्लाइल नहीं होगा जो यहाँ पर बात करी है तो कौनसा होगा isobutyl bromide मतलब जो यह वाला product है वो आपका कौन सा है isobutyl bromide अब इसके बाद आपकी यहाप पर reaction होगी ठीक है तो आपके पास CS3, CH, CS3, CH2, BR इसकी reaction किसे हुई है अल्काहॉलिक KOH के साथ ठीक है अब अल्काहॉलिक KOH के साथ हुई है तो आपका है आपका है पर क्या मिलेगा अल्कीन तो क्या होगा आपका है आपका है पर CS3, C, CS3 और डबल बॉन CH2 तो यह चीज़ आपके पास आएगी यह क्या आपका 2-methyl-1-propene ठीक है यह कौन सा प्रोड़क्ट है आपका यह B1 जो B मिला है आपको यह चीज़ है ठीक है अब जो compound B है तो यह है आपके पास 2-methyl-1-propene it is reacted with HBR to give C which is an isomer of A ठीक है अब compound B आपका react करे है HBR से compound B क्या है CS3, C, CS3, double bond CS3 इसकी reaction आपकी HBR से हो रखी है अब आपको यह जो है product मिला है यहापर यह isomer है किसका isomer of A अब A का आपका isomer है अब A क्या है हमारे पास यहापर A हमारे पास यह है अब इसका isomer आपका क्या होग होगा ठीक है इसका isomer हमारा होगा क्या होगा अगर हम मार्कौनी एडिशन यहापर कराएंगे मार्कौनी एडिशन से क्या होगा आपको जो negative part है किस portion पर जाएगा यहाँ पर जाएगा तो CS3, C, CH3, BR और CH3 तो यह चीज़ आपको यहापर मिलेगी ठीक है मतलब यह आपको यहाँ पर क्या है आईसोमर है किसका आईसो ब्यूटाइ ब्रोमाइड का ठीक है हम यहाँ नहीं करा सकते थे क्योंकि आपको इसमें एंटी मार्कौनी ओफूल होता तो उसमें आपका आईसोमर नहीं होता आईसोमर क्या होते है जब आपका same molecular formula होता है लेकिन different structure होता है ठीक अब जो क्या आपका बोला है when A is reacted with sodium metal it gives a compound D तो D compound क्या होगा यह क्या हमारे पास यह चीज है आईसोमर टाइब रोमाइड मतलब CS3, CH, CH2, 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 CH3 और CH3 क्या है आपके पास यह 2, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 5 dimethyl hexane 2, 5 dimethyl hexane है आपके पास तो यह आपका compound कौन से है D वाला ठीक है यह कौन से है आपका टर्चरी बुटाइब रोमाइड C वाला तो यह चीज आपको यहाँ पर products में मिलेंगे फिर समझते क्या है आपको यहाँ पर जो आप ठीक है तो यह जो आपके compound है इसका आपका reaction होई है alcoholic KOH के साथ तो आपको यहाँ पर compound B मिला है ठीक है अप इन दोन में सा आपका कौन सा होगा वह हमें कैसे बता चला आपको यहाँ पर लिखा है कि when A is reacted with sodium metal it gives a compound D ठीक है जब A की reaction जब आपका जो A है यहाँ पर sodium metal के साथ हो रिखे तब आपको यहाँ पर compound D मिल लगा C8H18 which is different जो आपका अलग है from the compound formed when normal butyl bromide is reacted with sodium तो जब normal butyl bromide की reaction sodium के साथ होई है जो आपकी वोट्स reaction हो रही है तो उससे आपका यह different compound है मतलब normal butyl bromide आपका यहाँ पर नहीं होगा isobutyl bromide आपका यहाँ पर होगा तो यह तो आपक प्रोपीन मिल है जो आपका B वाला compound है ठीक है फिर क्या है compound B is reacted with HBR to give C which is an isomer of A तो compound B क्या है आपके पास यह चीज़ ठीक है इसकी reaction किसके साथ हो रही है आपके HBR के साथ है ठीक है तो मार्कोनी addition में लगाए क्यों में isomer चाहिए isomer में क्या होता आपका same molecular formula but different structure तो आपका क इस portion पर आपका इस portion पर आपका बियार जाएगा ठीक है तो आपको मिलगा tertiary butyl bromide यह कौंसा है आपका C वाला ठीक है इसके बाद क्या हुआ है आपका फिर हमारा वहीं था when A is reacted with sodium metal it gives a compound D ठीक है तो यह आपका है आपका है पर जो isobutyl bromide था इसकी reaction आपकी sodium के साथ हो रही क तब आपको मिला है 2,5 dimethyl hexane जो आपका D वाला प्रोडक्ट है ठीक है तो यह आपका है पर है पूरत जो भी ABCD वाले प्रोडक्ट्स है ऐसे आपके हाँ पर निकलेंगे ठीक है तो यह था आपका 10.21 थैंकियो फॉर वॉच्छिन दे वीडियो